हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। तो आज हम लोग बहुत ही आसान तरीके से मकई के पकौड़े बनाएंगे। तो अक्सर आप लोग आलू प्याज के पकौड़े बनाते होंगे, पर एक बार इस तरीके से मकई के पकौड़े ज़रूर बनाएं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एंड क्रिस्पी हमारे मकई के पकौड़े बनेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मकई के पकौड़े बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग मकई ले लेंगे और मकई ले लेने के बाद हमें इसे कुछ इस तरीके से छील लेना है और छील लेने के बाद हमें इसे निकाल लेना है। उसके बाद हम लोग मकई को दो भाग में काट देंगे और काट देने के बाद हमें कुछ इस तरीके से इसके सारे दाने निकाल लेना है। तो ये देखिए, यहाँ पे हमारे मकई के सारे दाने निकल चुके हैं और दाने निकाल देने के बाद हम लोग इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। नमक ऐड कर देने के बाद हम लोग इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। लाल मिर्च पाउडर भी आप अपने स्वाद अनुसार ऐड कर दें और उसके बाद हमें इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है। और मिक्स हो जाने के बाद हमें इसे रेस्ट होने के लिए रख देना है लगभग पाँच मिनट के लिए ढक के। पाँच मिनट हो जाने के बाद हम लोग इसमें चॉप किया हुआ प्याज ऐड कर देंगे। प्याज ऐड कर देने के बाद हम लोग इसमें चॉप किया हुआ हरी मिर्च ऐड कर देंगे और हरी मिर्च ऐड कर देने के बाद हम लोग इसमें हाफ कटोरी के लगभग बेसन ऐड कर देंगे। बेसन ऐड कर देने के बाद हम लोग इसमें तीन चम्मच चावल का आटा ऐड कर देंगे। अब आप चाहे तो चावल के आटे की जगह पे मैदा भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग इसमें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। हल्दी पाउडर ऐड कर देने के बाद हम लोग इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड कर देंगे वन टीस्पून। और जीरा पाउडर ऐड कर देने के बाद हम लोग इसमें वन टीस्पून के लगभग गरम मसाला ऐड कर देंगे और उसके बाद अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। तो हमें अच्छे तरीके से मसल मसल के इसे मिक्स करना है और मिक्स हो जाने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए बैटर रेडी कर लेंगे। तो कुछ इस तरीके से हमें बैटर बना लेना है और उसके बाद हम लोग इसमें एक चम्मच के लगभग गरम तेल ऐड कर देंगे, जिससे कि हमारा पकौड़ा और भी ज़्यादा क्रिस्पी बने। और उसके बाद अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। अब आप चाहे तो बेकिंग सोडा भी ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद मिक्स हो जाने के बाद हमें इसे रेस्ट होने के लिए बिल्कुल भी नहीं रखना है, वरना कॉर्न से पानी रिलीज़ होने लगेगा, जिससे कि और भी बेसन हमें ऐड करना होगा, जिससे कि टेक्सचर ख़राब हो जाएगा। तो इसे फटाफट फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई करने के लिए सबसे पहले हम लोग कढ़ाई में तेल डाल देंगे और तेल को अच्छे से गर्म कर देंगे। और तेल गर्म हो जाने के बाद हमें हाई फ्लेम पे पकौड़े को ऐड कर देंगे। और पकौड़े ऐड कर देने के बाद हमें इसे एक मिनट के लिए बिल्कुल भी स्टेर नहीं करना है। और एक मिनट होते ही जब ये अंदर से गोल्डन ब्राउन होने लगेगा तब हम लोग इसे पलट देंगे और पलट के दोनों तरफ अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और अब हम लोग मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। तो स्टार्टिंग में पकौड़े डालने वक्त हमें हाई फ्लेम पे पकौड़े डालना है और उसके बाद मीडियम टू लो फ्लेम पे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे हमारे पकौड़े दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अब हम लोग निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम लोग सारे पकौड़े फ्राई कर लेंगे।
तो इस तरीके से फ्राई करने से पकौड़े हमारे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। तो ये देखिए, बहुत ही आसान तरीके से हमारा Makkai Ka Pakoda बनके रेडी हो चुका है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी हमारा पकौड़ा बना है, ये देखिए। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट में मुझे ज़रूर बताएँ कि आपको कैसा लगा। और अगर आपको सूजी के पकौड़े की रेसिपी देखनी है तो वो लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं ऐड कर दी हूँ, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी देन प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले। लाइक करें, कमेंट करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कमेंट में मुझे ये ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा। तो फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.